हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। आज ये वीडियो में हम ये सीखेंगे कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल्स कौन से जगह पे ड्रॉ करेंगे तो सबसे ज़्यादा पैसा बनेगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं सबको ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप वीडियो लास्ट तक देखो, क्योंकि आप आधे अधूरे कंसेप्ट लेके मार्केट में उतर जाते हो और आपको प्रॉफिट नहीं होता। तो दो तीन वीडियो पहले हमने जो सब strategy डिस्कस की थी, लास्ट में मैंने जो moving average कंसेप्ट लेके एक strategy आपको सिखाया था, वो सेम यूज़ करके मैंने जो लाइव ट्रेडिंग किया है उसका वीडियो मैं ये वीडियो के लास्ट में शेयर करने वाला हूँ आपके साथ। तो वीडियो में बने रहे। अभी हम सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस कहाँ पे और कैसे ड्रॉ करना है और उसका ज़्यादातर यूटिलाइज कैसे करना है ये सीखेंगे। तो अगर आप intraday ट्रेडर हो तो प्रीवियस डे हाई और प्रीवियस डे लो ये सबसे इंपॉर्टेंट लेवल्स है आपके लिए as a resistance and support. तो एक सिंपल बताता हूँ मैं कि इसको ड्रॉ कैसे करना है। तो ये आज का दिन है, इसका हाई यहाँ पे है, इसका लो यहाँ पे, ठीक है। तो ये कल के लिए, मतलब कल वेनसडे है, ये कल के लिए दो levels as a support and resistance work करेंगे। तो सब तो second support and resistance based important pattern है थ्री डेज का हाई एंड लो। तो आज तारीख है 14 मार्च, तो 14 मार्च, 13 मार्च और 10 मार्च का जो टोटल हाई बना था और लो बना था वो हम मार्क करेंगे अभी, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हाई कहाँ पे बना है, यहाँ पे, ओके। तो ये रहा मेरा resistance level. Same support zone कहाँ पे है, आज का ही लो, ओके। तो अगर मुझे कल intraday trading करना है वेनसडे के लिए, तो मैं यहाँ पे क्लोजली वॉच करूँगा कि मार्केट नीचे के लेवल्स पे बाउंस हो रहा है कि ये लेवल्स ब्रेक कर रहा है, ओके। कैंडल्स हमें समझा के समझा देगी सब कुछ, राइट। अगर बुलिश कैंडल्स मिल रही है तो मैं ऐसा समझूंगा कि मार्केट अभी यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है। सेम अगर यहाँ से मार्केट नीचे जा गया और नीचे ट्रेडिंग करना चालू हुआ तो मैं ऐसा समझूंगा कि मार्केट यहाँ से और नीचे गिर सकता है। तो इन केस अगर यहाँ पे मुझे कल बुलिश बार मिलती है तो मैं टारगेट्स कैसे लगाऊंगा, यहाँ पे आ, आपको जाना है, यहाँ पे देखो, और प्राइस रेंज सेलेक्ट करना है। तो तीन दिन का हाई से लेके तीन दिन का लो अराउंड कितना है, 540 है। 540 का हाफ करना है आपको, कितना हुआ, अराउंड 270 हुआ, राइट। तो जैसे ही मार्केट यहाँ से आपका बाउंस होगा ये लेवल से, तो अराउंड इसका 50%, तो ये लेवल्स तक मैं टारगेट एक्सपेक्ट करूँगा कल निफ्टी से। ये लेवल्स अराउंड सेवनटीन टू थर्टी के आसपास है। तो ये रहा अपना सेकंड पैटर्न। फर्स्ट पैटर्न क्या था, प्रीवियस डे का हाई और लो। सेकंड पैटर्न क्या है, तीन दिन का हाई और लो। तो अभी आपको एक डाउट आ सकता है, अभी नहीं तो बाद में फ्यूचर में पक्का आएगा। तो आप ऐसा सोचोगे कि हम इतने support and resistance pattern follow करेंगे तो चार्ट पे 10-15 लाइंस हो जाएंगी, राइट। तो कौन सा वाला सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस फॉलो करना है, तो अभी मैंने दो आपको पैटर्न्स बताए। एक था जो प्रीवियस डे का हाई और लो मार्क करना है। सेकंड में अभी क्या बताया मैंने, तीन दिन का हाई और लो मार्क करना है, ठीक है। तो अभी देखो, अगर आपने प्रीवियस डे का यहाँ पे मार्किंग किया हाई और लो, ओके, और बाद में कल क्या हो रहा है, मार्केट आपका यहाँ पे ट्रेंड हो रहा है, ट्रेड हो रहा है। तो क्या हो जाएगा, ये जो आपका रेजिस्टेंस लेवल था, ये जो रेड कलर का लाइन है, ये आपका क्या होगा, सपोर्ट लेवल वर्क करेगा। तो आपको ऐसे टाइम क्या करना है, रेजिस्टेंस लेवल फाइंड आउट करना है। लेकिन आपको पता है कि तीन दिन का हाई और low as a resistance work करेगा, राइट। तो ये रहा आपका हाई, यहाँ पे मार्किंग कर रहा हूँ मैं, तो ये एज ए रेजिस्टेंस रहेगा। जब भी आप यहाँ पे ट्रेड इनिशिएट करोगे तो एज अ टारगेट ये लेवल्स आप कंसिडर कर सकते हो, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर रहे हो, यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर रहे हो, यहाँ पे, तो मार्केट यहाँ पे ट्रेड कर रहा है तो ये लाइन को कुछ फॉलो करने का मतलब ज़रूरत नहीं है। सेम मार्केट अगर ये लेवल के ऊपर चला गया तो ये नीचे के दो लेवल्स तो ऐसे भी कुछ काम के नहीं है, राइट। तो तीन दिन का हाई और लो कब काम में आएगा, जब प्रीवियस दिन का हाई और लो के रेंज के बाहर जब मार्केट जाएगा तभी तीन दिन का हाई और लो काम करेगा, ठीक है। तो ये अभी ध्यान में ओके। तो support and resistance related third pattern है ट्रेडिंग गैप्स, जो आपको डेली चार्ट पे दिखाई देंगे, ठीक है। तो मैं एक दो एग्जांपल देता हूँ। यहाँ पे देखो मार्केट गैप अप ओपन हुआ था ये जोन में, ओके। तो यहाँ आपको क्या करना है, प्रीवियस हाई मतलब पिछले दिन का हाई यहाँ पे मार्क करना है। यहाँ पे देख रहे हो आप, थोड़ा जूम इन कर देता हूँ मैं, और, और सेम नेक्स्ट डे का लो, ओके। तो ये क्या हुआ आपके लिए सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस जोन। तो आप यहाँ पे देख सकते हो फ्यूचर में भी जब मार्केट यहाँ से मतलब पूरा ऊपर जाके घूम के मार्केट जब नीचे आया तो ये जो गैप था, जैसे ये गैप यहाँ पे फिल हुआ तो ये zone as a support work कर रहा था। सेम यहाँ देखो लगातार चार से पाँच बार यहाँ पे क्या कर रहा था, as a support market work कर रहा था। लेकिन जैसे ही यहाँ पे गैप को ब्रेक हुआ और सस्टेन होना चालू हुआ, यहाँ से एक फॉल आया। सेम यहाँ पे देखो ये वाला, एक सेकंड, यहाँ पे देखो मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ था, राइट। एकदम छोटा सा गैप है लेकिन वो हम कंसिडर करेंगे। तो यहाँ पे देखो जहाँ से गैप चालू हुआ था, ओके, और नेक्स्ट डे का हाई, तो ये जोन देखो, ये जोन एज हम रेजिस्टेंस वर्क करेंगे, एक सेकंड, ठीक है, परफेक्ट। तो ये zone as a resistance work करेंगे, तो जब भी मार्केट नीचे से यहाँ अप्रोच करेगा तो ये दोनों levels as a resistance work करेंगे। तो ये एनालिसिस आपको डेली चार्ट पे पहले करके रखना है, intraday trading के पहले ये आपको सब एनालिसिस करके लाइंस ड्रॉ करके रखनी है। तो अभी देखो, जैसे मैंने ये कंफ्यूजन वाले पार्ट में दो मिनट पहले आपको बताया था कि ज़्यादा लाइंस होने से आपको कंफ्यूज नहीं होना है। देखो अगर मार्केट आपका यहाँ पे ट्रेड कर रहा है समथिंग अराउंड 17,300, ओके, तो ऐसे टाइम ये दोनों लेवल्स कुछ काम के नहीं है। तो जब भी मार्केट ये दोनों लेवल्स के आसपास आएगा तब भी ये पैटर्न्स वर्क करेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट एंड मेरा सबसे फेवरेट पैटर्न है ट्रेंड लाइन एंड चैनल, जिसका यूज़ करके मैंने आज intraday trading किया, जो मैं आपको बाद में एनालिसिस में शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो हम bank nifty के चार्ट पे जाएंगे। तो मैंने यहाँ पे स्कैल्पिंग पर्पज़ के लिए एक मिनट का चार्ट यूज़ किया था, ठीक है। तो अभी ये सब लाइंस में सबसे पहले रिमूव करता हूँ, ठीक है।
तो आप यहाँ पे देख सकते हो मार्केट अराउंड ये लेवल्स पे आज खुला था, ओके, नीचे गया, ऊपर गया, बाद में फिर से कंटिन्यूसली नीचे आना चालू हुआ। तो यहाँ एक सपोर्ट लेवल था, मैं अभी बाद में डिस्कस करूँगा वो कैसे फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे क्या हुआ, देखो यहाँ से एक बार मार, मार्केट नीचे गिरा था, राइट, सेकंड टाइम यहाँ से। तो मैंने क्या किया, मुझे क्या मिला, दो पॉइंट्स, और दो पॉइंट्स मिलने के बाद आपको क्या करना है, ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी, ठीक है। सेम उसके बाद यहाँ पे क्या था, एक पॉइंट, दो पॉइंट, तो मुझे यहाँ पे क्या मिला और एक ये वाला ट्रेंड लाइन। तो मेरे दिमाग में एक ही प्लान था, जैसे ही इसके ऊपर चला जाएगा मार्केट मैं बाय साइड जाऊंगा, इसके नीचे चला जाएगा मार्केट मैं सेल साइड चला जाऊंगा। तो यहाँ पे क्या हुआ, हायर लोज, ओके, और जैसे ही यहाँ पे ब्रेकआउट मिला, मैंने ये कैंडल पे यहाँ पे पुट सेल किए। मैं ऑप्शन सेलर हूँ, जो ऑप्शन बायर है यहाँ पे बाय करेगा, मैं ऑप्शन सेलर हूँ, ये मैं यहाँ पे सेल करूँगा, ओके, पुट सेल करूँगा। तो ये क्या है, ट्रेंड लाइन पैटर्न है। इसको करने के लिए कैसे करना है, मैंने लास्ट वीडियो में बताया आपको कि आपको बस दो ऐसे पॉइंट्स कलेक्ट करने हैं जैसे जो यूज़ करके आप ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हो। सेम एक लाइन ऊपर एक लाइन नीचे, जैसे ही ब्रेकआउट मिला मैं बाय किया। तो ये है मेरा सबसे favourite support and resistance related pattern, जिसे हम ट्रेंड लाइन और चैनल बोलेंगे। तो सबसे लास्ट इजी टू अंडरस्टैंड और automated support and resistance level mark करने का ये तरीका है। आप ट्रेडिंग व्यू वेबसाइट पे जैसे जाओगे, आपको इंडिकेटर सेक्शन में daily, weekly, monthly pivot point standard ये टाइप करना है। ये I think जिसने कोड बनाया है उसका नाम है, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके ये फाइंड आउट कर सकते हो। तो ये आप जैसे ही चार्ट पे लगाओगे लगाओगे तो आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ये इंडिकेटर के सेटिंग में जाना है, स्टाइल में जाना है, सॉरी इनपुट्स में जाना है, और यहाँ पे वीकली और डेली ये दो हाइड करना है, ठीक है। आपको बस मंथली यहाँ पे रखना है, तो आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा। तो आपको यहाँ पे क्या मिल रहा है, देखो, previous month close, support one monthly, support one, previous month low, ये लेवल्स ऑटोमेटिकली आपके चार्ट पे ड्रॉ हो जाएंगे जैसे ही आप ये इंडिकेटर लगाओगे। तो मैंने अभी दो मिनट पहले जो बताया कि मैंने एक आज इंट्राडे ट्रेड किया, bullish side buy side trade किया। ये ट्रेड मैंने क्यों किया, क्योंकि यहाँ पे सपोर्ट लेवल था मंथली, तो मेरा प्लान था कि यहाँ पे यहाँ से मतलब मार्केट ऊपर जा सकता है। तो मैंने जैसे ही देखा यहाँ पे कि मार्केट ने यहाँ पे लेवल ये ब्रेक किया और इसे यहाँ पे फॉलो थ्रू नहीं मिला। फॉलो थ्रू मतलब वो रेड कैंडल जैसे ही बनी एस वन के नीचे, उसके बाद एक भी रेड कैंडल वहाँ पे नहीं बनी। तो मैं यहाँ पे चुपचाप बैठा। क्यों? क्योंकि ऐसा नहीं है कि डायरेक्टली ये ग्रीन कैंडल पे आपको बाय नहीं करना है, आपको प्रॉपर एक पुल बैक चाहिए, एक सेटअप बनना चाहिए, प्रॉपर कंसोलिडेशन होना चाहिए। मार्केट में ऐसा कभी नहीं होता कि मार्केट नीचे आया सपोर्ट के पास आया और डायरेक्टली ऊपर चला गया, ऐसे नहीं होता। मार्केट यहाँ पे थोड़ा कंसोलिडेशन कर है, करता है, उसके बाद ब्रेकआउट देता है। तो ट्रेंड लाइन का यूज़ करके मैंने कैसे एंट्री की ये मैंने बताया, लेकिन ये इंडिकेटर आपको automatically support and resistance level find out करके दे देगा, ठीक है। अभी यहाँ पे राइट साइड में इसका सब कुछ मार्किंग है। देखो अभी यहाँ पे क्या था, ये था आपका पिवोट जोन, यहाँ पे पी दिखाई दे रहा है। पिवोट पॉइंट्स ये एक डिटेल कंसेप्ट है, इसके बारे में मैं अलग से वीडियो बताऊंगा। आपको बस इतना ही करना है। पी मतलब पिवोट, आसान भाषा में बता रहा हूँ, पी मतलब पिवोट। पिवोट के नीचे जब मार्केट ट्रेड करता है, ओके, पिवोट के नीचे जब मार्केट ट्रेड करता है आपको सेल साइड रहना है। कब तक रहना है? जब तक आपके सपोर्ट जोन अचीव नहीं होते। वाइस वर्सा, जैसे ही आपका लेवल, आपका स्टॉक, आपका bank nifty support लेवल के आसपास आता है तो आपको वहाँ पे बाय लेवल्स इनिशिएट करने हैं, ठीक है। सेम आपको ऊपर की तरफ resistance लेवल भी दिखाई देंगे, ठीक है। हम थोड़ा ऊपर की तरफ जाएंगे तो आपको यहाँ पे क्या है, resistance वन है। ये क्या है, मंथली resistance वन, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ से एक बार रिवर्स हुआ था, यहाँ से एक बार रिवर्स हुआ था, ओके। तो जैसे ही स्टॉक resistance लेवल के आसपास आता है तो आपको वहाँ से शॉर्ट ट्रेड फाइंड आउट करने हैं। कब तक? जब तक आपका स्टॉक पिवोट तक नहीं आता। जैसे ही आपका स्टॉक पिवोट ब्रेक करता है तो आपको एस वन तक ट्रेड इनिशिएट करने, मतलब एस वन लेवल जब तक नहीं आती तब तक आपको शॉर्ट रहना है। और जैसे ही एस वन लेवल आती है आपको बाय साइड रहना है। लेकिन पैरामीटर्स क्या है, जो पिछले वीडियोस में मैंने लॉजिक बताए थे, सपोर्ट कैसे ड्रॉ करना है, बाय कहाँ पे करना है, सेल कहाँ पे करना है, ट्रेंड लाइन कहाँ पे करना है। अभी देखो आज स्टॉक यहाँ पे आया था एस वन, मैंने बाय नहीं किया, मैंने ट्रेंड लाइन का यूज़ किया, जैसे ही ब्रेकआउट मिला मैंने बाय किया। तो ये हमारा last support and resistance related pattern है। तो ये सब पैटर्न आपको एट ए टाइम मिक्स नहीं करने। एट ए टाइम मिक्स करोगे तो चार्ट पे इतनी लाइंस हो जाएंगी कि आपको कैंडल्स दिखना बंद हो जाएगा। तो आपको बस दिमाग में इतना रहना है। अभी देखो आपका स्टॉक एक कॉमन देखो, स्टॉक मार्केट कहीं से भी ऊपर नहीं जाता, कोई भी रैंडम लेवल से ऊपर नहीं जाता, उसके पीछे एक लॉजिक होता है। और ये लॉजिक जो लोगों को पता नहीं होता वो मार्केट को ट्रैप बोलते हैं। लेकिन ट्रैप जैसा कुछ नहीं होता, मार्केट प्रॉपरली सब लेवल्स फॉलो करता है, लेकिन आपको वो लेवल्स फाइंड आउट करना चाहिए। और ये फाइंड आउट आपको कब करना है, प्री मार्केट एनालिसिस में। तो आज जैसे ही मार्केट खुला मैं तैयार था मेरे सपोर्ट वन के साथ, जो मेरा मंथली सपोर्ट है, ठीक है। ओके, तो ये लास्ट नहीं था, मैंने गलती से बोला कि लास्ट पैटर्न है, तो ये लास्ट पैटर्न नहीं है, इसके साथ साथ एक और एक लास्ट पैटर्न मैं शेयर करूंगा आपके साथ, ठीक है। ठीक है, तो मैंने आज जो ट्रेड किया उसका एनालिसिस आपके साथ शेयर करता हूँ, और ये सेम एनालिसिस आपको भी यूज़ करके पैसा कमाना है। बस देख के इसको इग्नोर मत करो, क्योंकि ये एनालिसिस एकदम ईजी है और ईजी टू अंडरस्टैंड है, आप भी ये आपके ट्रेडिंग में यूज़ कर सकते हो, ठीक है।
तो सबसे पहले मैंने क्या नोटिस किया था, सबसे पहले यहाँ पे मैं मार्क कर रहा हूँ सपोर्ट वन, कहाँ पे, bank nifty उसके मंथली सपोर्ट वन के आसपास था। तो ऐसे टाइम आपको क्या करना है, सेल साइड के ही ट्रेड, सेल मतलब put sell. Obviously bank Nifty जैसे ऊपर जाएगा आपका पुट नीचे आएगा। ओके, तो मैं ऐसा बोलता हूँ कि बाय साइड के ट्रेड, ट्रेड्स फाइंड आउट करने हैं आपको bank nifty में। मैं क्या हूँ, ऑप्शन सेलर हूँ, तो bank nifty जैसे ऊपर जाएगा मैं क्या करूँगा, पुट सेल करूँगा। तो मैंने 39,300 का पुट का चार्ट ओपन करके रखा था और इसमें मैंने एंट्री कहाँ पे की और एग्जिट कहाँ पे की, स्टॉप लॉस कैसे लगाया, रिस्क रिवॉर्ड कितना लगाया, ये सब मैं अभी आपके साथ शेयर करता हूँ। ठीक है, तो मेरा प्लान क्या था, bank nifty ऊपर जाएगा मैं पुट सेल करूँगा, इतना ही मेरा प्लान था। ठीक है, तो यहाँ पे देखो कैंडल्स गायब, इमोशंस गायब, जैसे ही moving average ऊपर जा रहा था मैंने कुछ नहीं किया। यहाँ पे moving average का टॉप बना। ओके, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करूँगा। क्यों, ये मेरा क्या हुआ, resistance zone, red line marked. Okay, same आपको क्या करना है, सपोर्ट लेवल, सपोर्ट देखो यहाँ से एक बार बाउंस हुआ था, यहाँ से एक बार बाउंस हुआ था। ठीक है, तो मैं यहाँ पे और एक लेवल ड्रॉ कर, करता हूँ, ये मेरा क्या हुआ, सपोर्ट लेवल। इसके बाद मैंने क्या किया, कैंडल स्टिक्स ओपन किए, कैंडल स्टिक पैटर्न ओपन किया। तो यहाँ पे देखो point number one, point number two, दो पॉइंट्स मिले। आपको पता है मैं क्या करता हूँ, दो पॉइंट्स मिले, यहाँ पे मैंने क्या किया, एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया। तो देखो मार्केट कभी भी डायरेक्टली ऊपर नहीं जाता, डायरेक्टली नीचे नहीं जाता। सेम लॉजिक, डायरेक्टली ऊपर नहीं गया, डायरेक्टली नीचे नहीं गया, सेम डायरेक्टली ऊपर नहीं गया, यहाँ से यहाँ तक मार्केट आया। ओके, और मार्केट ने यहाँ पे ट्रेंड लाइन यहाँ पे ब्रेकडाउन दिया। जैसे ही ब्रेकडाउन दिया, सब अभी रिमूव करता हूँ मैं, मैंने यहाँ पे एंट्री करी 260 के आसपास, 263 I guess मेरा एंट्री लेवल था, मोटा मोटी आप पकड़ लो 260। मेरा स्टॉप लॉस क्या था, यहाँ से देखो ये एक लास्ट स्विंग है छोटा वाला। ओके, तो मैंने क्या किया, ज़्यादा रिस्क रिस्क नहीं लिया, मैंने 310 पे मेरा स्टॉप लॉस यहाँ पे प्लेस किया। ओके, 260 एंट्री, 310 स्टॉप लॉस, 50 रुपीज़ का रिस्क, राइट। ऑप्शन सेलिंग अगर करना है तो आपको टारगेट क्या रखना है, वन एस टू टू। तो फिफ्टी रुपीज़ का रिस्क, टारगेट कितना, हंड्रेड रुपीज़। तो टू सिक्सटी से माइनस किया मैंने हंड्रेड, कितना हुआ वन सिक्सटी। तो अराउंड ये लेवल्स जब आए तब मैंने यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग किया। तो ये था मेरा आज का वन एस टू टू वाला ट्रेड। क्यों? क्योंकि moving average ने यहाँ पे साइन दिया था। सेकंड साइन क्या था, यहाँ पे मेरा ये ब्रेकडाउन मिल रहा था ट्रेंड लाइन का। और थर्ड क्या था, bank nifty उसके मंथली एस वन के आसपास सपोर्ट ले रहा था। आपको ये देखने में ही ईजी लगता होगा, लेकिन ये मार्केट चलते टाइम ये सब एनालिसिस इतना नहीं होता, नहीं ईजी होता।
आने वाले थर्टीन अक्टूबर को मुझे सेवन ईयर्स कंप्लीट हो जाएंगे मार्च, मतलब सेवन ईयर्स कंप्लीट हो जाएंगे स्टॉक मार्केट में। तो ये मैंने स्टार्टिंग में मैंने मेरी जर्नी बताई, आपको याद होगा, मेरे भी ढेर सारे इंडिकेटर्स रहते थे, मैंने सब रिमूव किया, बस moving average अकेला रखा। क्यों? क्योंकि ये मुझे डायरेक्शन देता है। डायरेक्शन के साथ साथ मैंने price action लगाया और normal option selling one S to two targets रखे, ठीक है। तो ये रहा मेरा आज का ट्रेड का एनालिसिस। अभी मैं जाते जाते मेरा कल का एनालिसिस क्या है ये आपको यूज़ में नहीं आएगा, क्योंकि ये वीडियो आपको कल शाम को आठ बजे मिलेगा। फिर भी मैं कल ट्रेडिंग करने के लिए आज से कैसे प्रिपेयर होके जाता हूँ ये आपको बताता हूँ, ठीक है। सबसे पहले फिफ्टीन मिनट्स का चार्ट लगा रहा हूँ मैं। देखो मार्केट यहाँ से यहाँ तक आया, ओके। यहाँ पे अभी मार्केट क्या कर रहा है, कंसोलिडेशन कर रहा है। मैं एक ये वाला लेवल ड्रॉ करता हूँ, ओके। मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेशन कर रहा है, कंसोलिडेशन हो रहा है, ये रेजिस्टेंस लेवल है, ओके। और ये क्या है मेरा ट्रेंड लाइन। तो जब तक bank nifty ये ट्रेंड लाइन के नीचे नहीं जाता मैं सेलिंग नहीं करूँगा bank nifty में, मैं बाय साइड के लेवल्स ही प्रेफर करूँगा। कब तक? मेरे टारगेट्स बताता हूँ। देखो मार्केट अप्रॉक्सीमेटली यहाँ से यहाँ तक गिरा है, ओके, यहाँ से यहाँ तक गिरा है, तो डायरेक्टली ये डायरेक्ट टॉप नहीं जाएगा और डायरेक्टली यहाँ से नीचे भी नहीं जाएगा जब तक ये ट्रेंड लाइन ब्रेक करता है। तो क्या है, यहाँ पे जाना है आपको सेम प्राइस रेंज, प्राइस पकड़ लो फोर्टी वन थाउजेंड से यहाँ पे around two thousand and five hundred points bank nifty गिरा है। तो मेरा टारगेट क्या रहेगा इसका फिफ्टी परसेंट, तो फिफ्टी परसेंट भी बहुत ज़्यादा है, इसका भी फिफ्टी करता हूँ मैं। तो मेरा टारगेट bank nifty में अप्रॉक्सीमेटली ये लेवल्स तक रहेगा थर्टी नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड के आसपास। अगर मैंने यहाँ पे बाय ट्रेड इनिशिएट किया ये लेवल्स पे, ओके, ये लेवल्स पे क्यों ये बताता हूँ मैं, फिर से थोड़ा क्लोज जाते हैं। यहाँ पे क्या है, ट्रेंड बनना है अपर की तरफ, ऊपर की तरफ, ओके। यहाँ पे क्या है, मेरा रेजिस्टेंस लेवल है एक अप्रॉक्सीमेटली हम पकड़ सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि इसके ऊपर bank nifty ने अभी तक क्लोजिंग नहीं दिया। तो bank nifty ने अगर यहाँ पे कल क्लोजिंग मिला मुझे अच्छा खासा, यहाँ पे बुलिश बार्स मिले, यहाँ पे मैं बाय करूँगा, मेरे टारगेट्स रहेंगे समथिंग अराउंड थर्टी नाइन थाउजेंड nine hundred, ये लेवल्स के आसपास मेरे टारगेट्स रहेंगे। दो सौ से तीन सौ पॉइंट bank nifty दिखा रहा है, मतलब ऑप्शंस मुझे इजीली हंड्रेड टू वन फिफ्टी देगा, मेरा डेली का इतना ही रहता है, ठीक है। सेम अगर bank nifty ने यहाँ पे ब्रेकडाउन दिया तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे देखो ब्रेकडाउन दिया तो ये लेवल रहेगा मेरा अराउंड थर्टी नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड। इसके बाद साइकोलॉजिकल लेवल कौन सा है, थर्टी नाइन थाउजेंड, ये मेरा साइकोलॉजिकल लेवल है, ठीक है। तो इन केस यहाँ पे ब्रेकडाउन मिला तो ये लेवल्स के लिए मैं ट्रेड करूँगा। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, बुलिश भी देखा मैंने, बेरिश भी देखा, लेकिन अगर bank nifty इसके बीच में ही ट्रेड करता रहेगा तो मैं चुपचाप बैठूंगा। Seventy to eighty percent times market sideways रहता है और इस, इसके बीच में ही आपका लॉस होता है। तो लॉस करने से अच्छा प्री मार्केट एनालिसिस करो, आपके लेवल्स फाइंड आउट करो और चुपचाप बैठो जब तक आपके एंट्री नहीं मिलती, ओके।
तो ये वीडियो, ये कंसेप्ट सब आज यहीं पे भी हम स्टॉप करेंगे। ये आपको ट्राई करना है, ट्राई करके आपको कमेंट्स देना है, ठीक है। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। जाते जाते आपको क्या करना है, लाइक करना है, कमेंट करना है और आपके दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना है, ताकि ये सिंपल कंसेप्ट उनको भी समझ आना चाहिए। कोई भी आप पेड कोर्स ज्वाइन करो, कहाँ पे भी जाओ, इतना ईजीली आपको कोई भी नहीं समझाएगा, ये मैं लिख के देता हूँ, ठीक है। तो don't forget to like and comment. Thank you.